Good day to all of you. अब आप पिछली क्लास का अभ्यास करेंगे, क्योंकि आपने पिछली क्लास में टूल्स मेन्यू के कुछ नए विकल्पों के बारे में सीखा था। इसीलिए क्लास शुरू करने से पहले आइए पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप जानते हैं गोल सीक विकल्प का उपयोग क्यों करते हैं? गोल सीक विकल्प का उपयोग आप जब करते हैं, अगर आपको टारगेट सेल की वैल्यू किसी दूसरे सेल की मदद से चेंज करना चाहते हैं तो आप इसके लिए गोल सीक का उपयोग करेंगे। क्या आप बता सकते हैं सॉल्वर का उपयोग क्यों करते हैं? सॉल्वर विकल्प की मदद से आप एक से ज़्यादा रो अथवा कॉलम में से किसी एक सेल की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं। सॉल्वर सेल ग्रुप के साथ में काम करता है। सॉल्वर डिफाइन वैल्यू को एक से ज़्यादा वैल्यू के साथ मिलकर टारगेट वैल्यू को कंप्लीट करने में हेल्प करता है। अगर आपको अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट पर पासवर्ड लगाना हो तो कैसे लगाएँगे? अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट या शीट पर अगर पासवर्ड लगाना हो तो आप प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट विकल्प का उपयोग करेंगे। लेफ्ट और राइट फॉर्मूला का सिंटैक्स क्या होता है? लेफ्ट के लिए syntax equal to left text semicolon number और राइट के लिए equal to right text semicolon number. Text और नंबर को इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखना है। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और सर्च फॉर्मूला में क्या अंतर होता है? फाइंड फॉर्मूला की मदद से किसी टेक्स्ट में जो भी आप फाइंड करना चाहते हैं मतलब आप उसमें आप किसी भी टेक्स्ट सिंबल को ढूंढ को ढूंढना चाहते हैं तो आप फाइंड का उपयोग कर सकते हैं, लेकिन वो वर्ड एक जैसे ही होने चाहिए। सर्च फॉर्मूला की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट सिंबल इत्यादि को ढूंढ सकते हैं, क्योंकि यह केस सेंसिटिव नहीं होता। ये छोटा अथवा बड़े लेटर में भी कैसे भी सर्च कर सकता है। सिनेरियो विकल्प का उपयोग से आप क्या क्या कर सकते हैं? सिनेरियो विकल्प का उपयोग आप जब करेंगे, अगर आप, अगर आपका डेटा बार बार चेंज करना होता है और आप पुराने और उस पर चेंज किए हुए डेटा को भी देखना चाहते हैं तो आप सिनेरियो विकल्प की मदद से आप डिफाइन करके एक एक करके उसका उपयोग कर सकते हैं।
जो आपको बॉर्डर और उसमें और उसके नाम से शो होगा। मिड फॉर्मूला का उपयोग क्यों करते हैं? मिड फॉर्मूला का उपयोग आप जब करेंगे अगर आपको किसी टेक्स्ट के बीच में से कितने कैरेक्टर को देखना चाहते हैं अथवा दिखाना चाहते हैं तो आप मिड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और स्प्रेडशीट या कैल्क की फ़ाइल को ओपन करें। क्या आप सभी ने अपने स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ओपन कर लिया है? अब आप सभी अपने स्प्रेडशीट के डॉक्यूमेंट में कुछ डेटा को टाइप करें या सामने दिए गए डेटा को देखकर टाइप करें। क्या आप सभी ने डेटा को टाइप कर लिया है? अब आप सभी किसी सेल के नेम में से पहले तीन लेटर को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। जैसे मान लीजिए किसी ईमेल आईडी या किसी भी टेक्स्ट से आपको पहले नेम को फाइंड करना है तो हम उसके लिए लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे लेफ्ट लिखा, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, फिर इक्वल टू लेफ्ट टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले टेक्स्ट लिखा हुआ है। तो जिस जहाँ जिस ईमेल आईडी या जिस सेल के अंदर भी आपको फाइंड करना है तो उसे हमें पहले सेलेक्ट करेंगे। हमने ईमेल आईडी को यहाँ पे सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन जितने नंबर तक आपको फाइंड करना है, हमें तीन करेक्टर करने हैं तो हमने यहाँ पे थ्री टाइप किया, फिर एंटर बटन को हिट कर दें। तो ये लेफ्ट साइड से थ्री करेक्टर को यहाँ पे शो करेगा, यहाँ पे तीन करेक्टर यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा स्टार्टिंग के। यहाँ पे डबल क्लिक कर दें, अगर बाकी ईमेल आईडी को भी अगर आप थ्री कैरेक्टर्स निकालना चाहते हैं तो आप इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। इसी प्रकार से आप किसी नेम के राइट साइड से चार वर्ड को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या आए तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं राइट फॉर्मूला का उपयोग कैसे करते हैं। राइट साइड से हमें चार कैरेक्टर को फाइंड करना है, तो उसके लिए हम राइट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे राइट टाइप किया। राइट टाइप करने के बाद हमें इसके नीचे फाइंड करना है, तो हमने सबसे पहले इक्वल टू को स्टार्ट किया यहाँ पे, इक्वल टू राइट, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट को हमने यहाँ पे स्टार्ट किया। यहाँ पे टेक्स्ट पूछ रहे हैं किस टेक्स्ट के अंदर आपको फाइंड करना है, तो उस सेल को आप सेलेक्ट कर लें। तो आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद हमने सेमी कॉलन लगाया।
फिर कितने कैरेक्टर तक आपको फाइंड करना है, आप उतने नंबर टाइप कर लें। हमें चार कैरेक्टर फाइंड करना है तो हमने यहाँ पे चार टाइप किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। ब्रैकेट को क्लोज करने के बाद एंटर बटन को हिट किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉम लिखा हुआ है, लेकिन आप यहाँ पे ध्यान देंगे तो यहाँ पे डॉट भी लिखा हुआ है, डॉट कॉम। डॉट को भी इसने काउंट किया है तो चार यहाँ पे कैरेक्टर आ गए। इस प्रकार से आप ड्रैग करके बाकी सभी ईमेल आईडी का भी आप निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप राइट फार्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अपने सेल में से किसी वर्ड के बीच के कैरेक्टर को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर हम मिड फॉर्मूले मिड फार्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। हमने यहाँ पे M I D mid type किया। इस नेम में से हमें यहाँ पर आपको ईमेल आईडी दिखाया जा रहा है। इसमें से हमें जो बीच में लिखा हुआ है हमें उसे फाइंड करना है, तो हमने इक्वल टू मिड टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्स्ट स्टार्ट, यहाँ पे पहले टेक्स्ट लिखा है तो उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लें जिससे आपको फाइंड करना है। फिर सेमी कॉलन लगाएँ। सेमी कॉलन के बाद स्टार्ट, कहाँ से आपको नंबर फाइंड करने हैं, तो आपको पहले नंबर काउंट करने होंगे जिस नंबर से लेके आपको स्टार्ट करना है। तो हमने यहाँ पे सेमी कॉलन टाइप किया। सेमी कॉलन के बाद आप नंबर काउंट कर लें जिस नंबर के, जिस टेक्स्ट के बाद भी आपको आगे के नंबर, आगे के टेक्स्ट को फाइंड करना है। हमने यहाँ पे फाइव टाइप किया। हमें डॉट के बाद जो कुमार लिखा है उसे फाइंड करना है, तो यहाँ पे आप देखेंगे डॉट फाइव नंबर पे है, तो हमने यहाँ पे फाइव टाइप किया। कुमार के जो आगे है फाइव, हमने फिर फाइव टाइप किया, ब्रैकेट को क्लोज किया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा यहाँ पे कुमार लिखा हुआ नहीं है क्योंकि हमने डॉट के बाद स्टार्ट किया था तो इसने डॉट को भी काउंट किया है। तो इसीलिए हमें डॉट के आगे करना है तो हमें स्टार्ट के से करना है, तो के की वैल्यू सिक्स आ रही है, तो यहाँ पे हम जो स्टार्ट वैल्यू था वो सिक्स करेंगे। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं हमने एडिटिंग में गया, हम वहाँ पे चेंज किया, हमने वहाँ पे सिक्स लिखा, फिर फाइव और ब्रैकेट को क्लोज किया। जब एंटर हिट किया तो यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे कुमार लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप मिड फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप किसी भी एक सेल से किसी एक लेटर को निकाल कर दिखाएँ और उसकी पोजीशन क्या है यह बताएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं किसी टेक्स्ट की पोजीशन को कैसे फाइंड करते हैं। मान लीजिए कोई टेक्स्ट लिखा है और उसके अंदर हमें किसी वर्ड को फाइंड करना है तो हम कैसे फाइंड करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमने फाइंड लिखा और फाइंड के अंदर हमें उस टेक्स्ट की वैल्यू को जानना है, उसे फाइंड करना है।
इक्वल टू फाइंड टाइप करें, ब्रैकेट को स्टार्ट करें। फाइंड टेक्स्ट लिखा है यहाँ पे, तो उस टेक्स्ट, उस सेल को सेलेक्ट करें जिसके अंदर जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है, या जिसके अंदर आप फाइंड करना चाहते हैं। माफ कीजिए, यहाँ पे आपको सबसे पहले उस टेक्स्ट को लिखना है जिसे आप ढूंढना चाहते हैं। जिस टेक्स्ट को भी, जिस कैरेक्टर को भी आप ढूंढना चाहते हैं उस कैरेक्टर को आप इन्वर्टेड कोमा के अंदर टाइप करें। जैसे हमने यहाँ पे एट को टाइप किया, फिर उसके बाद हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया और यहाँ पे आप देख सकते हैं बी टू जो सेल जिसके अंदर हमने ईमेल आईडी टाइप किया था उस ईमेल आईडी को हमने यहाँ पे सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट सेमी कॉलन, फिर वन हमने यहाँ पे लिखा। वन लिखने के बाद ब्रैकेट को क्लोज किया। क्लोज करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एट की पोजीशन बता देगा कितने नंबर पे है। जब आप इस ईमेल आईडी के अंदर आप काउंट करेंगे एट कितने नंबर पे है, तो यहाँ पे इलेवन नंबर पे यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे इलेवन आ गया। अगर आप बाकी ईमेल आईडी के भी आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ड्रैग करके उन सबका आप निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से आप फाइंड फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अब आप किसी कॉलम में से सामने दी गई ईमेल आईडी को टाइप करें, जैसे कि Rakesh dot Suri at computer Shiksha dot O R G. अब आप इस ईमेल आईडी में से केवल राकेश को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ईमेल आईडी में से किसी पहले नाम को कैसे फाइंड करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम ईमेल आईडी को टाइप करेंगे। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हम यहाँ पे एक ईमेल आईडी को टाइप कर रहे हैं। आप भी इसे देखकर टाइप करें। हमने यहाँ पे Rakesh dot Suri at computer Shiksha dot O R G एक ईमेल आईडी हमने इसे यहाँ पे टाइप किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ से सेल की साइज को थोड़ा सा बड़ा किया ताकि ये जो ईमेल आईडी है वो पूरी तरीके से फिट आ जाए। अब हम इस ईमेल आईडी में से जो फर्स्ट नेम है राकेश, हमें उसे फाइंड करना है। इसके लिए हम लेफ्ट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले इक्वल टू लेफ्ट टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे इक्वल टू लेफ्ट टाइप किया, ब्रैकेट को यहाँ पे हमने स्टार्ट किया। जिस सेल के अंदर ईमेल आईडी को हमने लिखा है उस सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं यहाँ पे। फिर हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया। सेमी कॉलन लगाने के बाद अब हम फाइंड करेंगे।
जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने इसके साथ फाइंड फॉर्मूला को भी यूज़ कर रहे हैं। ब्रैकेट को स्टार्ट किया, डबल कोट के अंदर हमने यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट किया, डॉट डबल कोट को क्लोज किया। तो इन्वर्टेड कोमा के अंदर हमने यहाँ पे पहले डॉट को फाइंड करेंगे। ये पहला डॉट है, क्योंकि जो राकेश लिखा हुआ है वो डॉट से पहले लिखा हुआ है, इसलिए पहले इस डॉट को हमने यहाँ पे फाइंड किया। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं, सेमीकोलन लगाया हमने और जिस सेल के अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है उस सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट को क्लोज किया। अब हम माइनस करेंगे, माइनस हमने वन किया क्योंकि इस डॉट के बाद हम चाहते हैं कि जो डॉट है इस डॉट से पहले जो भी टेक्स्ट लिखा है उसे फाइंड करें, तो इसलिए हमने यहाँ पे माइनस वन किया। माइनस वन करने के बाद हमने ब्रैकेट को क्लोज किया यहाँ पे, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। क्लोज करने के बाद हमने एंटर बटन को प्रेस किया तो आप देख सकते हैं जो इस डॉट से पहले था जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ था उस टेक्स्ट को यहाँ पे फाइंड करके यहाँ पे लिखा हुआ आ गया, यहाँ पे राकेश लिखा हुआ आ गया। तो इस प्रकार से आप लेफ्ट और फाइंड फॉर्मूले की मदद से आप किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हैं। अब आप इस ईमेल आईडी में सूर्य को अलग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही हो तो आइए वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं किसी ईमेल आईडी में से, ईमेल आईडी के बीच में से अगर किसी टेक्स्ट को फाइंड करना हो तो कैसे करेंगे। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ईमेल आईडी टाइप किया है, हमें इसी ईमेल आईडी में से सिर्फ सूर्य को फाइंड करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम मिड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले इक्वल टू मिड टाइप करेंगे हम यहाँ पे, ब्रैकेट को स्टार्ट किया हमने, फिर जिस सेल के अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है सेल को हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, सेमीकोलन लगाएँगे। फिर सेमीकोलन लगाने के बाद हम यहाँ पे फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। देख सकते हैं आपने, हमने यहाँ पे फाइंड टाइप किया, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद सबसे पहले हम इस ईमेल आईडी में से डॉट को फाइंड करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सूर्य लिखा है पहले डॉट के बाद लिखा हुआ है, तो इसीलिए हम डबल कोट के अंदर डॉट टाइप किया, इन्वर्टेड कोमा के अंदर सेमीकोलन लगाया और उस सेल को सिलेक्ट किया जिसके अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा यहाँ पे दो डॉट है और डॉट डॉट पहला डॉट के बाद में सूरी लिखा हुआ है तो इसीलिए हम यहाँ पे प्लस वन करेंगे। अगर डॉट से पहले यहाँ पे लिखा होता तो हम यहाँ पे माइनस वन करते हैं। तो डॉट के बाद लिखा हुआ है तो इसीलिए हमने प्लस वन यहाँ पे किया। प्लस वन के बाद हमने सेमी कॉलन लगाया। सेमी कॉलन के बाद हम फिर से फाइंड करेंगे। फाइंड हमने यहाँ पे लिखा equal to double quote double quote के अंदर हमने एट लिखा। आप देखते हैं पहले इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट किया, फिर एट लिखा, फिर इन्वर्टेड कोमा को क्लोज किया। सेमी कॉलन उसके बाद हमने उस सेल को सिलेक्ट किया जिसके अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद हम फिर से सेमी कॉलन लगाएँगे, फिर से हम फाइंड करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे फाइंड लिखा। फाइंड लिखने के बाद हमने ब्रैकेट को स्टार्ट किया। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद इन्वर्टेड कॉमा हमने स्टार्ट किया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पहले डबल कोट, फिर उसके अंदर हमने डॉट लिखा, डबल कोट को क्लोज किया, सेमी कॉलन, फिर उस सेल को हमने सेलेक्ट किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, दो बार ब्रैकेट को हमने यहाँ पे क्लोज किया। अब हम उसमें माइनस करेंगे क्योंकि सेकंड डॉट को फाइंड किया। सेकंड डॉट हमें ओ आर जी से ओ आर जी से पहले लिखा हुआ है, तो ओ आर जी से पहले Computer Shiksha लिखा है, तो सारे जितने भी कंप्यूटर डॉट से पहले Computer Shiksha लिखा है उसे हमें माइनस करना है। तो इसके लिए हम यहाँ पे फाइंड माइनस, यहाँ पे फाइंड ब्रैकेट को स्टार्ट, डबल कोट के अंदर हमने डॉट, फिर डबल कोट को क्लोज किया, सेमी कॉलन, हमने उस टेक्स्ट को सेलेक्ट किया जिसके अंदर ईमेल आईडी लिखा हुआ है, जिसके अंदर हम फाइंड कर रहे हैं, क्लोज किया इसे। क्लोज करने के बाद फिर से माइनस करेंगे, माइनस वन, ब्रैकेट क्लोज करके हमने एंटर बटन को हिट किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इस ईमेल आईडी के अंदर सूरी लिखा हुआ था वो यहाँ पे आ गया, जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। आप दोबारा से इस फॉर्मूला को देखें और ध्यान रहें, याद करें इस फॉर्मूला को कैसे हमने यूज किया। यहाँ पे हमने यहाँ पे सबसे पहले इक्वल टू मिड ब्रैकेट को स्टार्ट बी एट, जो जिस सेल के अंदर लिखा हुआ है ईमेल आईडी, फाइंड, फिर हमने वहाँ पे पहले डॉट को फाइंड किया, सेल को सेलेक्ट किया, फिर प्लस वन क्योंकि डॉट के बाद में लिखा हुआ है इसलिए प्लस वन, फिर फाइंड, हमने एट को फाइंड किया जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, फिर सेल को हमने सेलेक्ट किया, फिर फाइंड, फिर हमने सेकंड डॉट को फाइंड किया, ब्रैकेट को क्लोज किया, फिर उसमें हमने माइनस वन वहाँ से किया। इस प्रकार से आप ईमेल आईडी में से किसी भी पर्टिकुलर वर्ड को आप फाइंड कर सकते हैं मिड फॉर्मूला की मदद से।
अब आप सभी इस ईमेल आईडी में से केवल Computer Shiksha को अलग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो में से, आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ईमेल आईडी में से, इस ईमेल आईडी में से Computer Shiksha को अलग कैसे करते हैं। इसके लिए हम यहाँ पे मिड फॉर्मूला को उपयोग करेंगे। इसके लिए हम यहाँ पे इक्वल टू मिड टाइप करेंगे, ब्रैकेट को स्टार्ट, क्योंकि Computer Shiksha एट के बाद में लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे फाइंड एक नए फॉर्मूला, फाइंड फॉर्मूला का उपयोग हम इसके साथ में करेंगे। मिड और फाइंड दोनों का कॉम्बिनेशन होगा यहाँ पे। जैसे पहले हमने इक्वल टू मिड लिखा तो हमें किस सेल पे लगाना है, किस टेक्स्ट पे लगाना है, तो पहले उस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे जो हम ईमेल आईडी टाइप किया है उस ईमेल आईडी को हम यहाँ पे टाइप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेमी कॉलन लगाएँगे हम। सेमी कॉलन लगाने के बाद आपको फाइंड टाइप करना है। जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे फाइंड टाइप किया, ब्रैकेट को यहाँ पे स्टार्ट किया हमने। अभी हमें किसे फाइंड करना है वो हम यहाँ पे टाइप करेंगे। हमें एट, क्योंकि जो Computer Shiksha लिखा हुआ है एट के बाद लिखा हुआ है, इसीलिए इन्वर्टेड कोमा के अंदर एट हम यहाँ पे लिखेंगे। इन्वर्टेड कोमा स्टार्ट किया, एट और इन्वर्टेड कोमा को क्लोज, सेमी कॉलन लगाया, ब्रैकेट को हमने यहाँ पे क्लोज किया। पहले हमने उस टेक्स्ट को सेलेक्ट किया उस सेल में जहाँ पे ईमेल आईडी लिखा है, उसके बाद हमने ब्रैकेट को क्लोज किया। हमने यहाँ पे प्लस वन, प्लस वन हमने इसीलिए लिखा क्योंकि जो Computer Shiksha लिखा हुआ है वो एट के बाद लिखा हुआ है, तो ये पहले उसको फाइंड करेगा, प्लस वन के बाद वो वहाँ से स्टार्ट करेगा एट के बाद। उसके बाद हम फिर से यहाँ पे फाइंड, एक बार फिर से हम फाइंड करेंगे। इसके लिए हम फाइंड का फॉर्मूला लगाएँगे। यहाँ पे हमने फाइंड लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। अब हमें डॉट को फाइंड करना है क्योंकि हमें सिर्फ Computer Shiksha लिखा, यहाँ पे रिजल्ट में सिर्फ Computer Shiksha चाहिए, इसीलिए हमें इस वैल्यू डॉट को हमने यहाँ पे फाइंड किया। सेमीकोलन लगाया हमने यहाँ पे, जहाँ पे ईमेल आईडी लिखा है उसे हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद हमने सेमीकोलन लगाया। सेमीकोलन के बाद हम फिर से फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे फिर से फाइंड लगाया। अब हमें फिर से एट को फाइंड करेंगे। हमने यहाँ पे एट को फिर से फाइंड किया। जो हमने एट है उसको हमने इन्वर्टेड कोमा के अंदर लिखा है, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर सेमी कोलन लगाएँगे हम यहाँ पे और फिर हम उस सेल को सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ पे ईमेल आईडी लिखा हुआ है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, दो ब्रैकेट क्लोज करेंगे, फिर माइनस, फिर से फाइंड का हम यहाँ पर लगाएँगे।
हमें यहाँ पे फिर से हमने एट को फाइंड किया, सेमी कॉलन, फिर हमने उस टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, फिर से हमने यहाँ पे माइनस वन। अभी यहाँ पे क्या होगा, जो हमने इस ईमेल आईडी में जो लिखा है हमने Rakesh dot Suri computer Shiksha dot O R G, ये यहाँ पे जो एट लिखा है यहाँ से एट से ये वैल्यू फाइंड करना स्टार्ट करेगा। कहाँ तक फाइंड करेगा, डॉट तक, जहाँ डॉट लिखा है वहाँ तक ही फाइंड करेगा। इसलिए हमने इसमें माइनस वन किया कि डॉट के बाद जो भी है उसे वहाँ तक वो फाइंड करेगा और उसे मिड की वजह से, मिड फॉर्मूला की मदद से उसे Computer Shiksha यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप मिड और फाइंड की कॉम्बिनेशन की मदद से इस ईमेल आईडी में से आप Computer Shiksha को आप यहाँ पे लिख सकते हैं। अब आप सभी इस ईमेल आईडी में से केवल ओ आर जी को निकाल कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं ईमेल आईडी में से किसी टेक्स्ट को कैसे फाइंड करते हैं। मान लीजिए हमें इस टेक्स्ट के अंदर, इस ईमेल आईडी के अंदर हमें ओ आर जी को फाइंड करना है, तो इसके लिए हमें राइट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले हम इक्वल टू राइट टाइप करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे राइट टाइप किया इक्वल टू, फिर ब्रैकेट को स्टार्ट किया हमने। जिस सेल के अंदर भी ईमेल आईडी लिखा हुआ है उस सेल को हम सेलेक्ट करेंगे, फिर सेमी कॉलन लगाएँगे, फिर हम यहाँ पे फाइंड फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। माफ कीजिएगा, हम यहाँ पे पहले लेन, लेन फॉर्मूला लगाएँगे क्योंकि हमें इसे काउंट करना है कि टोटल इसमें कितने कैरेक्टर हैं। तो हमने इसको पहले काउंट किया, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इसके लिए हमने लेन फॉर्मूला का यूज किया, यहाँ पे L E N len type किया, जो भी सेल, जिस सेल के अंदर लिखा हुआ था उसको सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया। फिर अब हम फाइंड करेंगे जिस कैरेक्टर को भी हमें यहाँ पे लिखना है उसको हम यहाँ पे फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे minus find bracket start inverted comma के अंदर हमने डॉट को फाइंड किया, क्योंकि जो यहाँ पे ओ आर जी लिखा हुआ है वो डॉट के बाद लिखा हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दो डॉट है, तो इसलिए हमें पहले डिफाइन करना पड़ेगा किस डॉट के बाद ओ आर जी लिखा है। तो उसके लिए हम यहाँ पे कंडीशन देंगे। तो हमने यहाँ पे डबल कोट के अंदर डबल कोट के अंदर डॉट सेमी कॉलन, फिर उस हमने सेल को सेलेक्ट किया जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर हमने यहाँ पे सेमी कॉलन लगाया, फिर से हम फाइंड करेंगे। फाइंड करने के लिए हमें फाइंड का फॉर्मूला यहाँ पे लगाया, ब्रैकेट को स्टार्ट डबल कोट के अंदर हम यहाँ पे देख रहे हैं एट को हमने यहाँ पे फाइंड किया। यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा के अंदर हमने एट लिखा। तो इससे ये पता चल रहा है जो एट के बाद जो डॉट है, इसको उसे फाइंड करेगा। एट के बाद डॉट ओ आर जी से पहले है तो उसे पहले फाइंड करेगा। हमने उसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज किया। यहाँ पर हम तीन बार ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर एंटर बटन को प्रेस कर देंगे। जैसे ही आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे ओ आर जी लिखा हुआ आ जाएगा। इस ईमेल आईडी में से राइट फॉर्मूला और लेन फॉर्मूला और फाइंड फॉर्मूला की मदद से हमने ईमेल आईडी के राइट ओ आर जी को हमने यहाँ पे फाइंड किया। तो इस प्रकार से आप राइट फॉर्मूला की मदद से किसी भी ईमेल आईडी में लास्ट के वर्ड को आप निकाल सकते हैं। अब आप सभी किसी दो नाम को एक सेल में ऐड करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर दो नेम को जोड़ना सीखते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नेम राकेश और सूर्य है, हम दोनों को एक साथ जोड़ना चाहते हैं। तो हम इसके लिए कॉन्केनेट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। इसके लिए आपको सबसे पहले इक्वल टू टाइप करना है। इक्वल टू टाइप करने के बाद कॉन्किनेट टाइप करना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे कॉन्किनेट लिखने के बाद हम पहले लेटर जो पहले सेल के अंदर राकेश लिखा है उसे सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर सेमी कॉलन लगाएँगे, फिर दूसरे टेक्स्ट सूर्य को सेलेक्ट करेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, फिर एंटर बटन प्रेस करेंगे। तो आप देखेंगे जो दोनों टेक्स्ट अलग अलग लिखा है वो एक सेल के अंदर जुड़ के आ गया। अब किसी वर्ड को बदलकर किसी दूसरे वर्ड को वहाँ पर रखें, जैसे राम, इसमें ए एम की जगह एमा आना चाहिए। इसके लिए आप सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग कर सकते हैं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग करना सीखते हैं। सबसे पहले हम कोई वर्ड को टाइप करेंगे जिसे आप सब्स्टिट्यूट करना चाहते हैं, उसके वर्ड को आप बदलना चाहते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे राम टाइप किया। अब हम चाहते हैं इस राम की जगह दूसरे सेल में राम की जगह कोई दूसरा वर्ड आए यहाँ पे, तो इसके लिए हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला का उपयोग करेंगे।
सब्स्टिट्यूट फॉर्मूला लगाने के लिए आप सभी को सबसे पहले इक्वल टू टाइप करना है। इक्वल टू टाइप करने के बाद आपको सब्स्टिट्यूट लिखना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हमने यहाँ पे सब्स्टिट्यूट लिखा, ब्रैकेट को स्टार्ट किया, टेक्स्ट जिसके अंदर भी आपको बदलाव करना है उसके बदलना है, उस टेक्स्ट को आप सेलेक्ट करें, सेमी कॉलम, फिर टेक्स्ट लिखा है जिस टेक्स्ट को आप चेंज करना चाहते हैं। तो डबल कोट के अंदर हमने यहाँ पे डबल कोट स्टार्ट किया, राम, डबल कोट क्लोज किया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर हमने इन्वर्टेड कोमा के अंदर राम को लिखा है, सेमी कोलन लगाया, फिर चेंज टेक्स्ट, जो उसकी जगह नया टेक्स्ट आपको चाहिए न्यू टेक्स्ट, तो उसकी जगह जो भी टेक्स्ट आप लिखना चाहते हैं वो टेक्स्ट डबल कोट के अंदर टाइप करें। हमने यहाँ पे ए एम ए टाइप किया, सेमी कोलन अकरेंस वन डालेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे राम की जगह पे ए एम ए लिखा हुआ यहाँ पे आ गया। तो इस प्रकार से आप सब्स्टिट्यूट फॉर्मूले की मदद से किसी भी वर्ड को आप उसे दूसरे वर्ड के अंदर आप सब्स्टिट्यूट कर सकते हैं। अब आप किसी सेल के नाम को काउंट करके दिखाएँ कि उसमें कुल कितने कैरेक्टर हैं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं लेंथ फॉर्मूला की मदद से किसी कैरेक्टर के लेंथ को कैसे काउंट करते हैं। मान लीजिए अब आपके पास कोई ईमेल आईडी लिखा है, आप चाहते हैं वे कितने कैरेक्टर का है, उसके अंदर टोटल कितने कैरेक्टर यूज हुए हैं, उसे आप काउंट करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप लेंथ फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। सबसे पहले इक्वल टू टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद लेन टाइप करें, L E N, len type किया हमने, ब्रैकेट को स्टार्ट किया। ब्रैकेट को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट पूछ रहा है, जिस टेक्स्ट को भी आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, जिसे फाइंड करना चाहते हैं उसके कितने कैरेक्टर हैं उसे आप सिलेक्ट करें, ब्रैकेट को क्लोज करें और एंटर बटन को प्रेस कर दें। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे Rakesh dot Suri at computer Shiksha dot O R G उसको मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पे उसके अंदर हमें कैरेक्टर फाइंड करने थे। फाइंड करने के बाद हमने यहाँ पे देखा टोटल थर्टी वन कैरेक्टर आया। जब आप इसको काउंट करेंगे तो इसके अंदर टोटल थर्टी वन कैरेक्टर होंगे। अभी तक आप सभी ने फॉर्मूलों का अभ्यास किया। अब आप टूल्स मेन्यू के ऑप्शन का अभ्यास करेंगे। अब आप अपने सेल में कुछ नंबर को टाइप करें, जैसे 50, 200, 100। अब आप टूल के किसी ऑप्शन की मदद से इसका टोटल 500 करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं गोल सीक का उपयोग कैसे करते हैं।
सबसे पहले हम उस नंबर को टाइप करेंगे, जैसे आपको वीडियो में बताया गया। हमारे पास कुछ नंबर है, जैसे हमने यहाँ पे फिफ्टी, टू हंड्रेड, हंड्रेड, हमारे पास ये नंबर है। जब हम इसका टोटल करेंगे तो हम पहले इन तीनों नंबरों का टोटल करेंगे। इसके लिए हम सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने equal to sum S U M sum type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट, और तीनों नंबर को सिलेक्ट करके हमने इसका टोटल कर दिया, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट क्लोज किया, हमने एंटर बटन को हिट किया, तो आप देख सकते हैं तीनों नंबरों का टोटल 350 है। अब हम चाहते हैं जो इन तीनों नंबरों का है टोटल वो 500 है, तो इसके लिए हम गोल सीक का उपयोग करेंगे। जो हमारे पास टारगेट सेल है, सेल को हम पहले सेलेक्ट कर लेंगे, जहाँ पे 350 है, क्योंकि हमें इसको 500 लाना है। तो हमने इसको सेलेक्ट किया, गोल टूल्स पे गए, गोल सीक ऑप्शन को सेलेक्ट किया, तो ऐसा बॉक्स आ गया। फॉर्मूला सेल में वहाँ पे लिखा हुआ है टारगेट वैल्यू में हमने यहाँ पे 500 टाइप किया, और वेरिएबल सेल के अंदर अगर आप इन तीनों में से किसी की वैल्यू चेंज करना चाहते हैं तो उस सेल को आप सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद ओके पे क्लिक कर दें, तो आप देखेंगे उस सेल के अंदर उतनी वैल्यू आ जाएगी, उस टारगेट सेट कर देगा जिससे आंसर 500 आ जाए। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, उस सेल को यहाँ पे चेंज कर दिया 250 में, जिससे हमारा जो आंसर है वो 500 आ गया। तो इस प्रकार से आप गोल सीक का उपयोग कर सकते हैं। अब आप किसी कॉलम पर सिनेरियो लगाएँ जिसका नाम अपडेट वन होना चाहिए। अब आप उसी कॉलम के सेल की वैल्यू को चेंज करें और फिर उस पर सिनेरियो लगाकर दिखाएँ और, और उसे अपडेट टू का नाम दें और बताएँ अब दोनों सिनेरियो को कैसे देखेंगे। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सिनेरियो का उपयोग कैसे करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे कुछ टेक्स्ट को, कुछ नंबर्स को हमने यहाँ पे कॉपी किया। कॉपी करने के बाद हम इसे सेकंड सीट को सिलेक्ट करके वहाँ पे हमने पेस्ट कर दिया। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे तीन नंबर हैं। अब हम इसे इसके ऊपर सिनेरियो लगाएँगे। तो हमने पहले इसको सिलेक्ट किया, टूल्स मेन्यू पे क्लिक किया, सिनेरियो को सिलेक्ट कर लिया। आप जो भी नाम देना चाहते हैं वो नेम ऑफ सिनेरियो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे इसे डिलीट करके अपडेट वन नाम हमने यहाँ पे दे दिया। जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं हमने यहाँ पे अपडेट वन टाइप किया, ओके पे क्लिक कर दिया। अब इसके अंदर एक बॉर्डर लग जाएगा, एक तरीके यहाँ पे बॉक्स ड्रॉप डाउन बटन भी आ जाएगा। तो आप यहाँ पे अपडेट वन देख सकते हैं। तो इसके अंदर भी ये सिनेरियो लग गया है। अगर आप इसके अंदर कुछ चेंजेस करेंगे, चेंजेस करके उसका फिर से दोबारा नाम दे सकते हैं, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
हमने पहले इसको सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद इसके ऊपर हम फिर से सिनेरियो लगाएँगे। सिनेरियो लगाने के लिए हम टूल्स मेन्यू पे जाएँगे, उस पर क्लिक करेंगे, बॉक्स आएगा, फिर सिनेरियो को सिलेक्ट कर लेंगे। जहाँ पे नेम ऑफ़ सिनेरियो जो भी नेम देना चाहते हैं उसे पहले डिलीट करके उस पर आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार कोई भी नाम वहाँ पे टाइप कर सकते हैं। हमने यहाँ पे अपडेट टू टाइप किया, ओके पे क्लिक कर दिया। तो अभी इस पर दो सिनेरियो लगा हुआ है। जब आप इसके अंदर कोई भी चेंजेस करके नए नंबर को लिखेंगे, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे डिलीट किया, हमने यहाँ पे ए टू हंड्रेड को डिलीट करके बी टू फिफ्टी को डिलीट करके हमने यहाँ पे सी, तो हमारे पास एक नंबर और एक टेक्स्ट, हमने दो यहाँ पे सिनेरियो लगाया हुआ है। अपडेट वन में हमारे पास नंबर था, हमने ड्रॉप डाउन बटन पे क्लिक किया नंबर। अपडेट टू में हमारे पास टेक्स्ट है, जैसे आप वीडियो में देखते हैं वहाँ पे क्लिक किया, अपडेट टू पे क्लिक किया तो यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है। अब आप दो कॉलम या रो में दिए गए वैल्यू को, जैसे कि 50, 75, 100, 125, 150, 200, जिसका टोटल है 700। अब इस पाँच संख्या को किसी ऐसे ऑप्शन की मदद से सम करके दिखाएँ जिसका टोटल 1000 आए। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं सॉल्वर का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप किसी भी रो या कॉलम के अंदर कुछ नंबर्स को टाइप करें। जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने यहाँ पे 50, 75, 100, फिर नेक्स्ट में नेक्स्ट रो में 125, 150, 200 हमने इनको टाइप किया। टाइप करने के बाद हम एक सेल के अंदर हम इनका टोटल निकालेंगे कि इनके टोटल वैल्यू कितना है। तो इसके लिए हमने सम फॉर्मूला का उपयोग करेंगे। हमने यहाँ पे S U M sum type किया, ब्रैकेट को स्टार्ट, इन सारे नंबर को सिलेक्ट किया जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर सेमी कॉलन, फिर नीचे वाले भी नंबर को हमने सेलेक्ट किया जैसा आप वीडियो में देख सकते हैं। ब्रैकेट को क्लोज किया। क्लोज करने के बाद एंटर बटन हिट किया तो आप देख सकते हैं इसका टोटल 700 है। अब हम चाहते हैं जो 700 है इसके अंदर जो वैल्यू आए वो 1000 आए। थाउजेंड कब आए? जब जो हमने यहाँ पे नंबर टाइप किया उनमें से किसी भी नंबर को चेंज करके उसकी वैल्यू को चेंज करें जिससे वैल्यू यहाँ पे थाउजेंड आ जाए, चाहे वैल्यू वो एक हो जाए या एक से ज़्यादा वैल्यू चेंजेस हो। तो इसके लिए हम सॉल्वर का यूज़ करेंगे, टूल्स पे जाएंगे, सॉल्वर पे क्लिक करेंगे। तो आपको ध्यान में रखना है जो टारगेट वैल्यू 700 है उसे सेलेक्ट होना चाहिए। तो टारगेट सेल हमारा पहले सेलेक्ट था। उसके बाद आप तीन यहाँ पर कंडीशन दिए हैं, वैल्यू, मैक्सिमम, मिनिमम और वैल्यू ऑफ। तो यहाँ पे वैल्यू ऑफ पे क्लिक करें, जितना वैल्यू आप देना चाहते हैं वो वैल्यू यहाँ पे टाइप कर दें। हमें थाउजेंड देना है तो हमने यहाँ पे थाउजेंड किया। अब यहाँ पे बाय चेंजिंग सेल, जिसके अंदर आपको चेंजेस करना है जिससे वैल्यू थाउज़ेंड आ जाए। तो हमने दो सेल को यहाँ पे सेलेक्ट किया, जैसे आप वीडियो में देख सकते हैं, फिफ्टी और सेवेंटी फाइव। हमने इस सेल को सेलेक्ट करने के बाद सॉल्व पे क्लिक किया, यहाँ पे आपको कीप रिजल्ट इस पर क्लिक कर दें। अब आप देखेंगे इन दोनों सेल की वैल्यू को चेंज कर दिया है। चेंज करने के बाद जो इसका वैल्यू टोटल आया वो थाउज़ेंड आ गया। तो इस प्रकार से आप सॉल्वर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अपने डॉक्यूमेंट के साथ किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को जोड़कर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से देखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं किसी डॉक्यूमेंट को कैसे मर्ज करते हैं या एक डॉक्यूमेंट से किसी दूसरे डॉक्यूमेंट को कैसे जोड़ते हैं। इसके लिए सबसे पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, हमने टूल्स पे क्लिक किया। टूल्स पे क्लिक करने के बाद आपको मर्ज डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है। जब आप मर्ज डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो फ़ाइल यहाँ पे इस तरीके से एक बॉक्स ओपन होगा। जहाँ से भी आपकी फ़ाइल है उस फ़ाइल को आप सेलेक्ट कर लें, कोई से भी आप, आप फ़ाइल को यहाँ पे स्प्रेडशीट की फ़ाइल को ले लें, जिस लोकेशन पे भी है उस लोकेशन को सर्च करके उस फ़ाइल को सेलेक्ट कर लें। हमने यहाँ पे फ़ाइल को सेलेक्ट किया, फिर ओपन पे क्लिक कर दिया। जब ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक्सेप्ट और रिजेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। जो भी इसके अंदर काम है आप उसे उस डेटा को अपने शीट के ऊपर एक्सेप्ट कर सकते हैं या फिर आप उसे रिजेक्ट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप मर्ज डॉक्यूमेंट का उपयोग कर सकते हैं। अब आप अपने सीट या डॉक्यूमेंट में पासवर्ड को लगाकर दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखकर सीखें। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं किसी डॉक्यूमेंट को प्रोटेक्ट कैसे करते हैं। जैसे आप देखते हैं हमने यहाँ पे सीट टू है, यहाँ पे हमने इसे प्रोटेक्ट करना है। तो टूल्स पे गए, प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया। पहले टूल्स मेन्यू पे क्लिक करने के बाद प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया। इस तरीके का एक बॉक्स आ गया। यहाँ पे पासवर्ड लिखा है, पासवर्ड में आप जो भी पासवर्ड टाइप करना पासवर्ड टाइप करें, उसे कंफर्म करें, फिर ओके पे क्लिक कर दें। जो आपकी ये सीट है ये लॉक हो जाएगा, आप इसके अंदर कुछ भी टाइप नहीं कर सकते। जब भी आप कुछ टाइप करेंगे तो इस तरीके का बॉक्स आ जाएगा। अब आप इसके अंदर कुछ भी एडिटिंग नहीं कर सकते, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस प्रकार से आप किसी भी सीट के किसी भी डॉक्यूमेंट के सीट को या डॉक्यूमेंट को आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है। अब आप सभी अपने फाइल को सेव करें और फिर अपने कंप्यूटर को शट डाउन करें। आज की क्लास में आप सभी ने टूल्स मेन्यू का अभ्यास किया, जैसे कि गोल सीक, सिनेरियो, सॉल्वर इत्यादि। आपने कुछ फॉर्मूलाओं का भी अभ्यास किया, जैसे कि left, right, mid, find, trim इत्यादि।